नमस्कार दर्शकों मैं राजीश आपके अपने इस हेल्थ प्रोग्राम में आपका बहुत-बहुत स्वावर करता हूँ दर्शकों अब गर आपको या आपके किसी अपने को कोई गंभीर बीमारी है या फिर कोई ऐसी बीमारी है जो ला इलाज है या कह दिया कि भई ये बीमारी ठीक ही नहीं हो सकती आप डॉक्टर कह रहे हैं कि इस बीमारी का तो कोई इलाज ही नहीं है जी आपको सारा जीवन दवाईया खानी पड़ेंगी आपने किसी बड़े अस्पताल में दिखाया किसी बड़े होस्पिटल ने आपसे कह दिया कि इस बीमारी का तो आपरेशन ही होगा और कोई इसका हल नहीं है तो अब आप कताई घबराएं नहीं परिशन नहों आप स्क्रीन पर दिये हुए नमबर्स पर कॉल करें और जाने हमारे अनुखवी डॉक्टर्स और एक्सपर्ट से उनकी राय चुकि वो आपकी बात को पूरी तरह से समझ के आपको सबसे पहले बताएंगे कि आपकी बीमारी हुई क्यों है उसकी जड़ क्या है उसका कारण क्या है तब होगा उस बीमारी का पूरी तरह से निदान हल साथ ही आपको इस कारिकरम में मैं बताऊंगा कि कैसे आप हेल्दी स्वस्थ और निरोगी रह सकते हैं और आपको गर कोई बीमारी हो भी गई है तो उस बीमारी से आप कैसे छुटकारा पाएंगे आपको बस एक छोटा सा काम करना है कि इस्क्रीन पर दिये हुए नमबर्स पर कॉल करें और जुड़ जाएं हमारे साथ इश्यों आईए अब आपको बताएं कि कैसे आज कल हम बिन बुलाएं बीमारियों को अपने साथ न्योता देने तो दोस्तों जीवन का एक बहुत ही सिंपल नियम है कि जैसा बोगे वैसा पाऊगे वैसा ही ठीक नियम आपके शरीर के साथ फिलागो होता है भई जैसा खाऊगे वैसा हो जाऊगे आज कल गलत लाइफ इस्टाइल गलत खान पान की वजह से हम बिन बुलाएं बहुत सारी बीमारियों को अपने शरीर में आमंतरन निमंतरन दे लेते हैं और हो बैठते हैं शिकार, BP, शुगर, पाइल, शरीर का दर्द, जोडो का दर्द, ठकान, अनिंद्रा, अपाच्य, किड़नी, लीवर और जैसे मैंने आप से कहा अपाच्य, जी हाँ, डाइजेशन ना हो पाना gas acidity की problem जो आजकल है, वो ये समझेए कि 10 में से 8 लोगों को है, इतनी गंभीर ये समझ्चा है, गेस की और इसके साथ मोटापा, बिन जाने, बिन पूछे, ना जाने, क्या, क्या खाते रहते हैं, अब वो खाने की वज़े से, मैंने पहले ही का, गलत खानपान की वज़े से, मोटापा बढ़ता जा रहा है, मोटापा एक बहुत बड़ी बीमारी है, और मोटापा बढ़ने के सा साथ और भी ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनका हम न्योता दे देते हैं अब हम आपको बताएं कि अब एक दूसरी बड़ी गंभीर समच्छा साथ में यह भी है कि 40 साल से कम उम्र के लोगों में हार्ट एक कितना सामानने अब होता जा रहा है देखिए मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए हार्ट एक से एक महीने में 40 साल से कम उम्र के जिहां 100 लोगों की मौत कोरोना काल के बाद हार्ट एक से मरने वालों के संख्या तोगनी हुई दूसरा आप यह देखिए कि युवाओं में हार्ट एक इतना बढ़ रहा है कि एक सीए की कार चलाते हुए मौत हूँ आज कल युवाओं में बढ़ता हुआ हार्ट एटेक, साइलेंट एटेक कितना कम फिर विशे बन चुका है यह एक ऐसी समश्या बन चुकी है जिसके प्रती हम सब लोगों को सचेत होने की बहुत आवश्यत है बई मातर 25 से 40 साल की उमर होती ही क्या है? यह जीवन में राइज करने का, प्रगती करने का समय होता है, आगे बढ़ने का टाइम होता है जिसमें आप लगातार देख रहे हैं, कि हार्ट अटेक, साइलेंट अटेक आरहे है जिन करते हुए, वर्क आॉट करते हुए, और तो और किसी खुशी में डांस करते हुए गाड़ी चलाते हुए, कितने सारे सालिबेटी, कितने सारे अन्यतर फिल्ड के लोग इस साइलेंट अटेंग हार्टक से जा रहे हैं आम हो या खास, ये बड़ी गंभीर वज़ा बन चुका है आज की समय अब हम आपको बताएं कि आयुरवैद विज्ञान ने हाय टेक के पीछे पांच कारणों को मुख्यता विशेस माना है जी हां पहला तनाव, तनाव आपको नौकरी का हो, आपको रिलेशन्शिप में हो या तनाव आपको किसी कामकाज को लेकर या पढ़ाई को लेकर सबसे पहले आप अपना तनाव कर रहे हैं दूसरा गलत खान पान, वह जंक फूड खा रहे हैं आज कल युवा पेडिकों में विशेश तोर पर बता हूं कि आप कोल्डरिंग पी रहे हैं वह कोल्डरिंग से बढ़िया, आप मठा पीजिए, चाज पीजिए, नाडिल पानी पीजिए और कुछ भी ना मिले तो पानी पीजिए तो गलत खान पान, तनाप, और तीसरा, बड़ा कारण, जो आप सब अच्छी तरह से समझते हैं मोबाइल और कम्प्यूटर, ये ऐसे इलक्टरनिक उपकरण, जिन पर आप देर राद तक आप व्यस्त होते हैं बिल्कुल देर राद तक आप बने रहते हैं, अब देर राद तक उन पे रहेंगे, तो सुबह भी देर से उठेंगे, दिन चरिया खराब इसके अलावा सबसे बड़ी वज़ा, वो वज़ा है आपका नशा, जी हाँ, जो नशा नहीं करते हैं अच्छी बात है, लेकिन जो नशा करते हैं वो विशेस तोर पे सुन लें कि नशा, नशा में आप ये समझेए कि नशे को आप करते हुए स्वयम आम अंतरन दे रहें ह और बड़ी बड़ी परिशानियों को अपने साथ, इसके बाद एक और बड़ा कारण, पांच बाद मुख्य विशेस कारण, जो आईरवेद विज्ञानने मान आए और आप भी समझ रहें, वो कारण है पॉलिशन, अब पॉलिशन को आप कैसे, किस हद तक सरकार ठीक करेग बिल्कुल, पांच हजार वर्षों से भी कहीं जादा पुराना है हमारा आईरवेद, अब आप सोचिए कि रामायन काल में, जब लक्षमन जी को शक्ती लगी मेगनात के द्वारा, तब आई लक्षमन जी को बचाने संजीवनी बूटी, क्या है संजीवनी बूटी, वही सं आपके स्वास्त को, आपको हेल्दी बनाने को ध्यान में रखते हुए हमारी समस्था के द्वारा बनाया गया है आदवेद, रोग निवारक किट, यह एक ऐसी किट है जिसे 15 साल से लेके 80 साल तक का युवा, बूढ़ा, बुढ़ा, बुजूर्ग, माता, बेहन, बच्चा कोई भी प्रयोक कर सकता है, और छुटकारा पा सकता है अपनी किसी भी बीमारी से, और बीमारी नहीं भी है, तो अपनी इमिनिटी बूस्ट कर सकता है, अपनी रोग पर्तिरुतक्ष्वता बढ़ा सकता है, इस आधवेद, रोग निवारक किट में ऐसी ऐसी जड़ी मिलाई गई है जो सच्पुछ रामबाण आपकी आतों में जमी घंदगी को बाहर निकालने का काम करती है आपके नर्वस सिस्टम को मजबूत करती है साथ ही बॉड़ी में जो पैड़ बैक्टरिया है उसको समाप्ट करती है और इसके साथ साथ आपके शरीर की इम्मिनुटी नाम भीमा शंंकर मैं बिजनोर उत्र पठेस बोल रहा हूं जी भीमा शंकर जी बताएं कि क्या परेशानी है के सार हमेंना में बहुत दर्द रहता है इसी जी भी करवाया के उसमें कुछ आया ही नहीं रात में कभी करब नीन भी नहीं आती है और साथ में कई भर की आता है कि मेरे हात और कंपले में भी दरद रहता है कि जब तक बीमारी 70 से 75 प्रसेंट तक बढ़ नहीं जाती तब तक टेस्ट में आती नहीं है अमुमन तोर पैसा देखा दिया है लेकिन आप यह बताएं कि आपकी उम्र कितनी है आपका वजन कितना है आपकी हाइट क्या है और आपको ब्लड रूप क्या है सर जी मेरी उम्र 51 साल है वेट मेरा 90 किलो होगा और हाइट पांच फुट आट इंच करीम है ब्लड ग्रूप मेरा भी पॉजिटीव है अच्छा जैसे आपने बताया कि आपको चेस्ट में दर्द रहता है तो आपको चेस्ट में दर्द लेफ साइड में रहता है या राइट स की भी शिकायत रहती होगा का आप वह समझ के आपको दबा दे दी जब तक दवा आपने खाई कुछ दिन रिलीफ मिला आराम मिला समस्च्या जो कि तुझी जब तक बीमारी का मूल कारण उसकी जन नहीं जाने जाएगी तब तक उसका पूरा हल पूरा निवारण नहीं समझ लीजिए कि आप सबसे पहले अपने लीवर का टेस्ट करा है आपका लीवर फैटी हो चुका है और आपके शरीर में वायू बढ़ गई है जब वायू बढ़ जाती है तो दर्द होता है यही मुख्ट कारण है आपके दर्द का इसके लिए अब आप कताई घबराएं नहीं परिशान नहों और मैं साथ यह आपको यह में बता दू कि वात, पित और कफ जब हमारे शरीर में असंतुलित हो जाते हैं तब बहुत सारी बीमारियां शरीर में घर बना लेती है इसके लिए अब आप स्क्रीन पर दिये होई नंबर्स पर कॉल करें हमारे अनुभवी आयुर्वेदिक डॉक्तर और एक्सपर्ट से परामर्श ले वो आपको बताएंगे कि आपको इस बीमारी में क्या खाना है और क्या परहिस करना है साथ ही आपको कुछ एक्सरसाइज बताएंगे इसके अलावा आप चाहें तो हमारे क्लीनिक पर आकर भी दिखा सकते हैं और चाहें तो आप घर बैठे भी दवा मगवा सकते हैं हमारी आदवेद रोग निवारक किट में आपकी बीमारी क्ली को दूर करने की पूरी शंता है और वह समस्त बीमारιों को दूर करने के लिए हम आपके साथ हर समय तयार है आपको बस चोटा सा काम करना है कि आप इसी के साथ अब एक और क solids हमारे साथ है आईये जानते हैं उनसे कि वह क्या कूछने चाहते है हलो कि अप्रफुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर्फुर को रहा हूं सर जी जार खंट से अच्छा कभीर क्या जानना चाहते हैं क्या परिशानी आपको सर मुझे न पाइल्स की दिक्कत है पिछले तीन साल से डॉक्टर से दवा ले रहे हैं लेकिन अराम नहीं आ रहा पेट में भी कभी कभी दर्द उठता रहता है अच्छा कभीर 35 साल है और हमारी हाइट है पांच फुट चार इंच और सर जी हमारा वजन है करीब 70 किलो ब्लड ग्रूप कभी चेक नहीं करवाया सर अच्छा कोई बात नहीं करवा ले न आप हमें यह बताओ कि आप पाइल्स की दवा कमसे खा रहे हैं सर लगबग डेट दो साल हो गए है पहले घर पर ही देशी हिलाज करता रहा लेकिन उससे अराम नहीं आया परेशानी और बढ़ गई वलकी फिर डाक्टर से दवा ली कुछ टाइम तो अराम मिला लेकिन फिर से वही परेशानी दुबारा शुरू हो गई अब तो खून भी आने लगा है सर जी डाक्टर कह रह गहां तो खुन वही जरुए कि ढपनाल की जब्राने और हावन की पूर जने में ही और हम आको सही परावर्शनी kannu कि प्रॉप्री оно की कौई जरुवत नहीं पड़ेगी आपको बिल्कुल और बिलकुल आहीरी व्हस्तु कि ऐसा क्यों शर्रीवेड़ आप को प्याएव एस से पहले परभा बीमारी की जड़ें पोछा जाता है और बीमारी का मूल कारण जानने बाद उसका निधान जुसका इलाज शुए अच्छ다면 पैसके 2005 पहुच नहीं सर इतनी बात कहा करते हैं डॉक्टर बस यही पूछते हैं क्या दिक्कत है कब से है मरीज पहुंचा नहीं कि दवा की पूटली बंढ दी अंग्रेजी दवाओं का पूज बढ़ा तीया उसके उपर लेकिन आयूरवेद में ऐसा बिलकुल नहीं है मैं जैसे आपसे कह चुका हूँ फिर आपको बता रहूँ आयूरवेद में सबसे पहले आपकी बीमारी की जड़ तक पहुचा जाएगा उसका कारण जाना जाएगा और उस बीमारी की जड़ और कारण को जानने के बाद जैसे हमारी संस्था में हमारे आयुरवेद के special doctors, researchers और expert उस बीमारी पर पूरा शोध करके बनाते हैं उसके लिए दबा जैसे हमारी आदवेद रोग निवारक किट है वो दी जाते हैं उसके साथ में समझा जाता है कि बीमारी है क्या हुई है क्यों तो आप बिल्कुल ना परिशान हो बिल्कुल ना घबराएं और operation की ज़ूरत आपको इसमें पढ़ेगी ने बस आप screen पर दिये हो नंबर पर कॉल करें हमारे अनुभवी doctors को आप चाहें तो क्लिनिक में आके दिखा ले ये चाहो तो घर बैठे दवा मंग वालो हमारे doctors आपको बताएंगे कि भई इस बीमारी के लिए आपको क्या परहिज करना है किस तरह से आपको दवा लेनी है किस तरह से आपको योगा करना है कौन से exercise करनी है और कौन कौन सा परहिज रतना है खान पान में क्या आपको सामधानी बरतना है करताई घबराने की जुरुत नहीं है कभीर आप पूरी तरह से 2-3 महीने में ठीक हो जाएंगे और operation की जुरुत नहीं पड़ेगी आयूरवेद रमबान इसी के साथ एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए है आयए पूछते हैं उनसे क्या कहना चाहते है सर मेरा नम सुनीता है मैं परिदाबाद से बोल रहे हूं क्या कहना चाहते है सर मुझे 5 कुई नहीं हो गए है शुगर की दवाई खाते वे मेरा शुगर लेवल अब बिल्कुल ठीक है मैंने आपके इस नंबर पर कॉल करके डॉक्टर से बात की थी और अपनी शुगर की दवाई मंगवाई थी उन्होंने दवाई के साथ साथ मुझे जो जो बताया मैंने वैसे ही किया और मेरा वजन भी काफी जादा था 105 किलो तो उन्होंने वजन कम करने की दवाई दी थी उतसे मेरा वजन कम हुआये और शुगर लेवल भी कम आने लगाए मुझे शरीर में जो दर्दी थी उसमें भी काफी आराम मिला है ककश है मैं काफी दिनों से सोच रही थी कि call करूं और डॉक्टर मैंम को थैंक यू बोल दों धन्यवाद डॉक्टर मैडम के ओर से भी धन्यवाद और हमारी संस्था कियों दो आपको बहुत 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 झन्यवाद और जिस तरह से आयुर। कि दवा से आप अपना वजन और अपना शुगर दोनों मेंटेन कर रही है वो सच मुछ काबिले तारी है आप शुगर के साथ साथ अपने शरीर को और अन्य गंभिर बीमारियों से बचा रही है यह सिर्फ और सिर्फ आयूनवीद का ही कबाल है और आपका फॉन करना हमारा फ सकतर के आसपास ही रहता था खाना खाने के बाद हाथ पैरों में और कमर में भी बहुत दर्द रहता था चलने फिरने में भी कापी परशानी होती थी मुझे वजन भी 105 किलो था लेकिन जब से आपके दवाई ले रही हूं बड़ा आराम है अब तो सुबे शाम सेर पे भी चली जाती हूं ठकान और कमजोरे भी मैसी उस नहीं इसाइए smith नेल करता है अब आपको धीरे-धीरे ठकान भी नहीं होगी कमजोरी भी नहीं होगी क्योंकि आप समय पर दवा ले रही हैं तो आप इसी तरह से समय पर दवा लेते रहें हमारे डॉक्टर्स के परामर्श ग लो क्न रहे क्युंकि अब आपकी स्वस्त्य की आपको नेरोगी लखने की ज़म्यवारी संस्था की और जब आप संस्था से जुड़ जाते हैं, तो आपको हेल्धी रखने की ज fazer रहे जैते हैं दर्शा को बहुत अच्छा लगता है जिसलिते से हसता है मुस्कुराता है हेल्दी और निरोगी हो जाता है इसी के साथ आपको एक बात और बता दो कि गर आप 30-40 की उमर में हैं और अभी तक आपको कोई बीमारी नहीं होई है तब तो आपके लिए आद वेद रोग रिवारक किट का इस्तमाल करना और साथ जरूरी हो जात तो उससे पहले ही गर आप फिट हैं, हेल्दी हैं, स्वस्त हैं तो भी आद वेद रोग निवारक किट का सेवन जरूर से करें आद वेद रोग निवारक किट का सेवन करने से आपकी बडी के बैट बैक्टरिया, हामफुल वाइरस साब बाहर नर्वस सिस्टम मजबूत हो जाता है, आतों की जमी गंदगी बाहर हो जाती है, इम्मूनिटी पावर बूस्ट अप हो जाती है और रोग पृति रोधक्षमता मजबूत हो जाती है, तो इसके लिए आज ही जुड़ जाएं सवस्ता से जुड़ जाएं आद वेद रोग निवारक किट के सेवन के होता है, नर्वस सिस्टम में तेजी आती है, शरीर की इम्मूनिटी बूस्ट होती है, साथ ही आपके शरीर का शुद्धी करन करने में यह आपकी मदद करता है और आपकी रोग प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाता है, आद वेद रोग निवारक किट में आपको मिलती है डॉ आद वेद रोग निवारक आपके शरीर के लिए पूरी तरह कम्प्लीट रोग निवारक किट है, जो आपके शरीर को रोगों से लड़ने के लिए मजबूत बनाता है कुछ ठीक लगने लगा, पेट काफी साफ होने लगा, अब तो ना तो कबजकी से काया था है और ना पाहिल सोने का दर, और एक बात, 6 महने पहले मैंने फूल बड़ी टेस्ट कराया था, और उसमें मेरा कलस्टोर बढ़ा हुआ था, फैटी लिबर भी था, बड़ी इस बागत है, हमारे पास काफी कॉल आ रहे हैं, इससे पहले कि मैं अगली कॉल हूँ, मैं आपको उससे पहले कुछ दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए, सेहस से जुड़ी एक खबर आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, नवभार्त पेपर की एक खबर है, जिसमें लिखा ह रोगों की जड़ बना रिफाइंड तेल, जी हाँ, 20 लाख लोगों की हर वर्ष जाती है जान, इसके साथ ही मैं आपको बताओं कि ये देखिए, वनस्पति घी, रिफाइंड ओयल, युवाओं में घटा रहा मरदान गी, ये देखिए, बढ़ा रहा नपुन सकता, अब आ खाने में तेल की एहम भूमिका होती है, जी हां सही सुन रहे हैं, किसी भी खाने में तेल की एहम भूमिका होती है, इसलिए सही तेल का चुनना बहुत ज़रूरी है, अब जो लोग अपने खाने में डालडा, वरस पती, रिफाइंड, संफ्लावर, पाम ओयल, इस तरहे के अउयल का इस्तेमाल करते हैं वो लोग समझ जाएं कि वो अपने शरीर में बीमारीों को योता दे रहे अपने शरीर को बीमारीों का घर बना रहे वो किसी भी समय गंभीर से गंभीर बीमारी की चपेट में आ सकते हैं इसलिए आपको अपने खाने में मुंफली का तेल, सरसों का तेल, तिल का तेल या गाय का शुद्ध देशिक ही प्रियोग करना चाहिए जिससे आप सेहत मंग भी रहेंगे, स्वर्ष्थ भी रहेंगे और आपके लिए अच्छा रहेंगे अब जो लोग बाहर का खाना खाते हैं या बाहर खाते हैं वो यह समझ लें कि बाहर का खाना खाने से जिस तरह के गलत तेलों का इस्तमाल हो रहा है उससे उसके क्या दूस प्रड़ाम हो सकते हैं उनके साथ हार्ट में ब्लॉकेज हो सकती है बीपी हो सकता है शुगर हो सकता ह पाइन्स हो सकता है, अपच हो सकती है, पूरे शरीर में खकान, दर्द हो सकता है, और भी बहुत सारी बीमारियां उन्हें हो सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले आप ये समझ लें, कि अपने आपको विशेशता ये ध्यान रखें, कि आप क्या खा रहे हैं और क्या नहीं खा रहे हैं। खान पान में विशेश ध्यान रखना बहुत आवश्यक। इसी के साथ एक और कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, आईए उन से बात करते हैं। जी नमस्कार, बताएं। नमस्कार सर, मेरा नाम रेनु है, मैं भीवानी से बात कर लिए। आँ, भीवानी, हरियान से? जी सर जी बताएं, रेनु जी क्या पूछना चाहती हैं? सर, मेरे पैरों के तले बहुत जलन होती है, कभी-कभी सुन पर भी मैसूस होता है। अच्छा क्या आपको दार्ट और जुंजराट भी रहती है? जी सर कभी कभी अच्छा आप ये बताएं, रेनु जी क्या आपको यूरिन पिशाप खुल कर आता है? जी ठीक आता है आपका वजन कितना है? उम्र क्या होगी? हाइट के साथ-साथ ब्लड गूरूप भी बताओ आप हमें अपना तरह सुगर बहुत पहले चेक कर रहाई थी, तब तो नहीं आई थी और ये जलन भी 4-5 महिनों से जादा हो रही है पैरों में तेल लगाती थोड़ा आराम मिलता है अच्छा रेलू जी आपके साथ-साथ मैं और देखने वाले दर्शकों को भी यहां यह बता दूँ कि पैरों में दर्द, जलन, जुन-जुना हाट यह सब कई बार विटामिन B12 की कमी हो जाने की वजह से होता है हमारे पैरों की नसों में जब खोन की सप्लाई सही मातरा में नहीं पहुचती तो पैरों की नसों कमजोर होने लगती है नव डेमेज होने लगती है शरीर में पानी की कमी का होना शरीर में अत्यधिक गर्मी का बढ़ जाना जादा से जादा गरम चीजों का खाना हाई ब्लड प्रेशर और यूरिक एसिड का बढ़ना भी एक बड़ा कारण होता है पैरों में जलन और जुनचुना लेकिन आप घबराये नहीं, परेशान मत हो आप हमारी संस्था में डॉक्टर से परामुर्ष ले वो आपको बताएंगे कि आपको यूरिकेसिड शुगर का टेस्ट विटामिन B12 का टेस्ट और उसके साथ कुछ और भी टेस्ट आपको करवाने होंगे जिनकी रिपोर्ट आईगी और उसकी रिपोर्ट के आधार पे हमारे एक्सपर्ट और डॉक्टर्स आपका लाच शुरू कर देंगे और जल्द ही आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आप ठीक हो जाओगे इसी के साथ एक और कॉलर लाइन पर है आईए उनसे बात कर लेते हैं जी बताएं नमस्कार सर मेरा नाम उमेश मिश्रा है मैं इलाबार से बोल रहा हूँ सर हमें अपनी माताजी के बारे में पूछना है उन्हें गटियों की शिकायत है जी उमेश जी बताएं क्या जानना चाहते हैं उनके जोडों में बहुत दर्दों रहता है और हातों की उंगलियों में सूजन बनी रहती है उनके गटनों में भी डर्द रहता है उठने बैठने में और चलने में तकलीफ होती है अच्छा उमेश जी सबसे पहले तो यह बता है कि माताजी की उम्र क्या है उनका वजन कितना है इस समय और उनकी हाइट क्या होगी और ब्लड ग्रूप में बता अच्छा उमेश यह बताओ कि उन्हें गठिया की दिक्कत कब से है उमेश गठिया एक गंभीर भीमाई और इसका इलाज आयूरवीद में संभाव है मैं ये बात आपसे इसलिए कह रहा हूँ कि अंग्रेजी इलाज में इस्टेराइड और इंजेक्शन देकर कुछ समय के लिए दर्द को दबा दिया जाता है उसके बाद मरीज की इस्तिती फिर्जस्कितस हो जाती है लेकिन आयूरवेद में गठिया का प्रापर इलाज और वैसे भी हमारे शरीर में जब वात पित कफ दोशों का संतुलन बिगड़ जाता है तब हमारा शरीर खुद बाखुद रोगों का भर बन जाता है लेकिन मुख्यता वात दोश के बिगड़ जाने के कारण ही गठिया रोग होता है और इसमें होता क्या है? होता ये है कि इसमें वायू आपके जोडों में प्रवेश करने लगते है जब वात का संतुलन बिगड़ जाता है शरीर के अंदर तो वायू प्रवेश करती है आपके जोडों के अंदर और जोडों के अंदर प्रवेश करने पर सूजन, गंभीर दर्द और यही आप दे चलके गठिया का रूप ले लेता है और फिर गंभीर गठिया तब हो जाता है जब आपके हाथों की पेरों की उंगलियां बोड़ने लगते है यह है गठिया लेकिन अब आप इस गठिया से कता ही न घब रहें आप हमारी संस्था के डॉक्टर से बात करें वो आपको कुछ टेस्ट बताएंगे आप माता जी के वो टेस्ट कराएं और तब तक आप माता जी के खान पान में थोड़ा सा बदलाव लाएं जैसे खटी चीजों से उन्हें विशेश तोर पर पर परेज रखना होगा दही चाज नीबू और दोच से बने हुए प्रडेक्ट यानि डेरी प्रडेक्ट से विए उन्हें कुछ दिन के लिए परेज करना चाहिए इसके साथ ही हमारे डॉक्टर और डाइटीशन ये बताएंगे कि उन्हें खान पान में और कौन से विशेश बदलाव करने हैं क्या खा खाते रहते हैं भे बीपी और शुगर के मरीज तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल तक अगरेजी दवाईयां खाते रहते हैं अब सोचिए ये अगरेजी दवाई कहां से आती है विद्रिशों से और कितना करोडों अर्वर रुपया हमारे देश का इन दवाओं को जो मिलकर इस पर रोक लगा सकते हैं आग को सोचिए कि क्या आजादी से पहले देश पर बीमारीा नहीं होती थी लोग बीमार नहीं पढ़ते थे छितेWow अनग्रेजी दवाओं का ढयलता जा रहा है वह भीमारी के न Tah replicate तर्हा तर्हा से हमें दरा रहे हैं, दवाएं अपनी बेच रहे हैं, दवाएं बिक भी रही हैं, लोग खा भी रहे हैं, और जल्दी मर भी रहे हैं, लेकिन दर्शकों अब मेरी आप से हाथ जोड़कर विंती है, निवेदन है कि आप लोग आयुरुवेद की ताकत को उसकी महत्ता को समझे, हमारे देश भारत की देन है आयुरुवेद, आयुरुवेद से जुड़ जाएं, और अगर किसी भी तरह की आपको कोई परिशानी है, कोई बीमारी है, मैं फिर से आपको कहूंगा, किसी भी तरह की कोई भी परिशानी, कोई बीमारी, सबसे पहले उस बीमारी की मूल जड़ में जाएए उसके कारण में जाएए जड़ तक बीमारी की जड़ में नहीं जाएंगे उसका निदान संभव नहीं और यही करता है आयुरवेद बीमारी की जड़ तक जाता है उसका पूरा हल ढूंडता है फिर उसका निदान करता है उसका इलाज करता है इसके लिए अब आप ज पूरा हल ढूटा जाएगा फिर उसका इलाज किया जाएगा आपको परामर्ष के साथ साथ उचित दवाएं दी जाएगी आप चाहें तो क्लीनिक आकर दवा ले ले और आप क्लीनिक नहीं आ सकते तो फॉन पर बैठे बैठे घर बैठे अपनी दवा मंगवा सकते हैं ये हमारे दयनिक जीवन में चारो तरफ से हो रहा है तो उसके लिए भी पहले से ही हमें सॉलिड करती है मजबूत करती है तैयार करती है आद वेद रोग निवारा किट जो हमारी इम्मूनियूटी को बूश्टप करती है रोग प्रिति रोदक शम्ता को मजबूत बनाती है और बनाती है हमें उन रोगों से लड़ने के लिए पहले सी मजबूत जो हमें भविश्य में होने वाले हैं इस लिए पहले ही थे पीपी, शूगर, डैपटी और यूरिन के प्रावलम में भी काफी तंग किया हुआ था पिशाव रुक रुक के आता था और कभी को जनन भी होती थी रोहन ने मुझे पास के डॉक्टर को लिखाया और उन्हें कुछ दॉआईया दी पर उसे कोई फरक नहीं पड़ा फिर वो मुझे सत्करतार विल्नेस क्लिनिक लेके गया और यहां पर जो डॉक्टर काफी क्वालिफाइड और एक्स्पीरेंस हैं उन्होंने पहले मेरी अंदर खान के बाद मुझे काफी आराम मिला और तो जोड़ों के डर्ट के लिए उन्होंने तेल दिया था उसको लगाने से अब मैं काफी हलका मैसूश कर रहा हूं और सुबह शाम वाक्त भी जाता हूँ अगर आप अपने रोग का उचित आरुवेदिक इलाज चाहते हैं बिमारी की जड़ को ठीक करना चाहते हैं तो आप सत्करतार वेलनस क्लिनिक आकर अनुभवी डॉक्टरों से इलाज करवा सकते हैं डॉक्टर से मिलने के लिए आपको स्क्रीन पर दिये नमरों पर कॉल कर करना चाहते हैं रोग क्रती रोजक शम्ता को बढ़ाना चाहते हैं इम्नुटी पावर को बूस्ट करके अपने रोगों को ठीक करना चाहते हैं या किसी भी गंभी रोग से बचना चाहते हैं तो आप आदवेद रोग निवारक किट को मंगवा कर इसका सेवन शुरू कर सकत आदवेद रोग निवारक किल सभी रोगों को ठीक करने में पूर्टा लाबकारी और असरदार है